हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। और आज मैं आप लोगों को बनाना बताऊंगी शादियों वाला मटन का सालन, जो भटियारा स्टाइल में भटियारा जो बनाते हैं ना शादियों में सालन, वो आप लोगों को मैं आज वैसा ही बनाना बताऊंगी। इसके लिए लेना है हमें तेल। तेल हमें चार से पाँच चम्मच लेना है। जितना तेल डालेंगे हम उतना ही हमारा सालन अच्छा बनेगा। और यहाँ पर ये अदरक और मूंगफली के दाने और थोड़ा सा जायफल और थोड़ी सी जावित्री है जिसका हमें पेस्ट बनाना है। और ये है लहसुन। लहसुन को हम ऐसे ही डालेंगे, पीसेंगे नहीं। और इसके बाद मैं डालूँगी, तेल गर्म हो गया है तो तेज पत्ते डाल दूँगी। और ये गरम मसाला, गरम मसाले में छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, इन सभी को अच्छे से डाल के इन्हें फ्राई करना है। और इसके बाद इसमें लहसुन की कली डालनी है और लहसुन की कली को भी हम पिंक फ्राई करेंगे। हाँ, इस तरह से हमें लहसुन की कली डालनी है इसमें पहले और इसे पिंक फ्राई कर लेंगे। अब ये देखिए पिंक फ्राई हो चुकी है। हमें इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करनी है, इस तरह से फ्राई कर ले। और इसमें ये एक प्लेट प्याज डाल दें। अगर आपका एक किलो मटन है तो आप इसमें एक प्लेट प्याज डाल दें और प्याज को भी अच्छे से फ्राई करें। प्याज को फ्राई होने में पाँच से सात मिनट लगेंगे। इसे भी लहसुन की तरह पिंक फ्राई करनी है। तो देखिए अब ये प्याज भी फ्राई हो चुकी है। प्याज फ्राई होने के बाद हमें इसमें अदरक और मूंगफली के दाने और जायफल जावित्री का पेस्ट डाल देना है। अगर फ्रेंड आप लोगों के पास नारियल है, कच्चा नारियल, तो आप उसे भी इसमें पीस कर डाल दें। उससे भी आपका सालन में टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। हमारे पास इस वक्त नहीं था तो हमने नहीं डाला है। और फिर इसके हम अच्छे से भुनाई कर लेंगे पाँच से सात मिनट। और फिर इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये gosht. ये gosht डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मटन डालने के बाद आपको इसे पंद्रह से बीस मिनट तक भूनना है, क्योंकि मटन में से बहुत सारा पानी निकलता है। तो जब तक ये पानी नहीं सूख जाता आपको इसकी भुनाई करते रहना है और उसके बाद ही इसमें सारे मसाले डालने हैं। और फ्रेंड जब मटन में से पानी निकलता है ना तो आप लोगों को उसे ढक कर नहीं भूनना है, आपको उसे ढक्कन हटा कर ही फ्राई करना है। इसलिए कि उसमें से जो मटन में जो बिसांद आती है वो उड़ जाती है, इसलिए आपको ढक्कन खोल कर ही इसे भूनना है। और जब इसका पानी सूख जाए उसके बाद हम सारे मसाले मिलाएंगे, उसके बाद हम फिर ढक्कन लगाकर इसे भूनेंगे। और पहले हमें ढक्कन हटाकर ही इसे भुनाई करनी है। आप यहाँ पर देखिए, खाना बनाते वक्त हमें लगने लगी थी ज़ोरों की भूख, तो हमने फिर ये भुट्टे सेक लिए थे और इस पे मसाला लगाकर इन्हें खाएंगे। तो ये अमेरिकन भुट्टे हैं, स्वीट कॉर्न हमारे यहाँ पर तो इन्हें अमेरिकन भुट्टे बोलते हैं। अब आप लोगों के यहाँ पर पता नहीं क्या बोलते हैं। तो हमने ये अमेरिकन भुट्टे लेकर आए थे, तो इसे सेक लेंगे। ये देखिए हमारे अमेरिकन भुट्टे सीख गए हैं। इसे सेकने में हमें ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। जो हमारे इंडियन भुट्टे होते हैं हमें उन्हें सेकने में ज़्यादा वक्त लगता है, इन्हें सेकने में हमें ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। तो ये इस तरह से सीख गए हैं। और फिर इसके ऊपर हम नमक मिर्ची और इस तरह से नींबू पर नमक मिर्ची लगाएंगे और इस तरह से इस पर रगड़ देंगे। और नींबू को हमें दबाते भी रहना है बीच में, ताकि नींबू का रस इस पे भुट्टे पे लग जाए और ये खाने में फिर बढ़िया लगेंगे। खट्टा मीठा तीखा नमकीन सब फ्लेवर सभी टेस्ट इसमें आ जाएगा। तो इस तरह से हम इसे इस तरह से ही खाते हैं, इस तरह से ये अच्छे लगते हैं। आप लोग भी इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये इस तरह से खाने में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगते हैं, अच्छे लगते हैं। हमारे यहाँ पर हम लोग तो इसी तरह से इसे खाते हैं। अब देखिए यहाँ पर मटन में से कितना सारा पानी निकल गया है। अब हम इस पानी को सुखाएंगे। इसे सूखने में कम से कम पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे। और इस पानी को सुखाने के बाद ही हम अपने बाकी के मसाले इसमें मिलाएंगे। और ये मटन को भूनते वक्त फ्रेंड इसमें से एक बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, जो आपके पूरे घर में खुशबू ही खुशबू होगी। और आपके पड़ोस वाली भाभी पूछेंगी कि आपने कौन से सीक्रेट मसाले डाले हैं
मटन में, तो आप लोग उन्हें सीक्रेट मसाले बताने मत बैठ जाना। आप लोग आप आपके मटन बनाने पर ही ध्यान देना और आप लोग उन्हें कहना कि हमारी फ्रेंड का चैनल है यूट्यूब पर जिसका नाम है Noor_ki_duniya, तो आप जाइए और उसे सब्सक्राइब करिए और उस पर देखिए मटन की वीडियोस। और भी वीडियोस हैं फ्रेंड हमारी मटन की, जो कि अलग-अलग बनी हुई हैं, अलग अलग तरीके से हमने उसमें मटन बनाया हुआ है, तो आप लोग भी देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अच्छे-अच्छे कमेंट्स करें, ताकि हमारी जो छोटी यूट्यूब की फैमिली है वो एक दिन बड़ी यूट्यूब की फैमिली हो जाए। और आप लोग भी इस तरह से मटन ज़रूर बनाइए। इस तरह से बनाएंगे तो आपकी फैमिली में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और ये बिल्कुल ही शादियों वाला मटन बनता है। बस आपको मसालों का ध्यान रखना है, जो जो हमने बताए हैं मसाले और जिस तरह से हमने डाले हैं आपको भी उसी तरह से डालना है। और आपको ध्यान रखना है कि आपको जायफल और जावित्री
दोनों ही कम लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, आपको उन्हें कम ही लेना है। और आपको फूल चक्र नहीं डालना है सालन में, क्यों हम भी फूल चक्र नहीं डालते हैं फ्रेंड, उसकी स्मेल हमें अच्छी नहीं लगती। अगर आप लोगों के यहाँ पर डलता है तो आप उसे भी डाल सकते हैं। देखिए मटन का पानी पूरी तरह से सूख चुका है। तो इसके बाद अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो इसके लिए एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर, इन सबको डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसे भूनेंगे। अब हमें इसे ढककर ही भूनना है, पानी डालना है, चला देना है और ढकना है। यही प्रोसेस हमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए करनी है फ्रेंड। और इसके बाद देखिए हमारा मटन मसाला अच्छी तरह से भुन जाएगा और फिर पानी डालना है, चलाना है और ढकना है। इस तरह से करेंगे आप तो इसमें अच्छी तरह से ये भुन जाएगा और हमारा थोड़ा मटन भी गल जाएगा। और इसके बाद फिर हम इसमें पानी डालकर और फिर एक सीटी लगा लेंगे, तो जिससे कि जो भी कसर होगी मटन गलने में वो अच्छी तरह से पूरी हो जाएगी। ये देखिए ये मटन अच्छी तरह से मसाला इसका भुन गया है, क्योंकि तेल इसमें ऊपर आ गया है। तो इसकी पहचान है, जब तेल ऊपर आ जाता है तो ये मसाला अच्छी तरह से भुन जाता है। जब तक आपका तेल ऊपर नहीं आए जब तक आप इसकी भुनाई करेंगे। ये अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे और सीटी लगाएंगे। जबकि शादियों में भटियारा बनाता है तो उनकी सालन की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए वो सीटी नहीं लगाते। अब हमारी सालन थोड़ा ही है तो इसलिए हम इसमें सीटी लगाएंगे। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा पानी और पानी डालकर हम इसमें एक सीटी लगाएंगे। फ्रेंड आपके कुकर में जितनी सीटी लगती है आप वो सीटी लगा के और पाँच मिनट के लिए आपको गैस, गैस की फ्लेम लो रखनी है ताकि मटन में अच्छी खुशबू आने लगे और वो अच्छी तरह गल जाए। हमारा मटन तो एक सीटी में गल जाता है।
फ्रेंड मेरे चैनल पे
हमारे पे और भी मटन की वीडियोस हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। सभी अलग तरीके से बनाया हुआ मटन है, तो आप सभी को देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी भी यूट्यूब की जो छोटी फैमिली है तो हमारी भी यूट्यूब की बड़ी फैमिली हो जाए। तो आप लोग ज़रूर सपोर्ट करें। तो देखिए फ्रेंड हमारा शादियों वाला मटन का सालन बनकर तैयार है। आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर बनाएं। इंशाअल्लाह आपसे भी ये बहुत ही बढ़िया बनेगा, अच्छा बनेगा। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट भी करें कि हमने आपकी रेसिपी ट्राई की थी तो वो कैसी बनी है, तो इसलिए आप कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you friend watching my videos.